तो ये देखो प्यारे बच्चों, इस वाले सवाल को देखो। देखो जैसे मैं पढ़ाता हूँ और जैसे तुम्हें समझाता हूँ, तुम्हें फार्मूले याद करने की ज़रूरत नहीं है बहुत ज़्यादा। जैसे मैं पढ़ाता हूँ मेरा मेथड जो है वो देखा करो, क्योंकि मेरे पढ़ाए हुए बच्चे FMC Pune से लेके एम्स दिल्ली तक सब में हैं। लेकिन प्यारे बच्चों वो जो रिजल्ट है वो मेरा रिजल्ट है, लेकिन वो दूसरे इंस्टीट्यूट का है, तो वो मैं यहाँ पब्लिश नहीं कर सकता, समझे। तो इसलिए मैं आसान भाषा में पढ़ाता हूँ। तो ये thin prism having refractive index 10 degree is made of refractive index 1.2। देखो दो अपने पास एक प्रिज्म है और ये जो प्रिज्म है, इस प्रिज्म की जो है, ये जो प्रिज्म है इसका angle of prism A 10 degree है, मतलब thin prism है। और इसकी जो refractive index म्यू, इसको A1 mu1 बोल दो, 1.42 है, ठीक है। And combine with another prism of refractive index 1.2, मतलब दूसरे प्रिज्म से कंबाइंड हुआ। इस प्रिज्म को मैं जोड़ दूं किसी दूसरे प्रिज्म के साथ, this is the another prism, और ये जो एंगल है वो A2 है और इसका जो refractive index है, this refractive index mu2 है, जो कि 1.7 है, ठीक है ना। तो कॉम्बिनेशन, ये अब ये बात तुम्हें समझने वाली बात है प्यारे बच्चों यहाँ की। तो कॉम्बिनेशन प्रोड्यूस डिस्पर्जन। डिस्पर्जन क्या होता है? स्प्लिट होना। डिस्पर्जन तो हो रहा पर डेविएट नहीं हो रहा। डेविएट मतलब अपने पाथ से जैसे जा रही है वैसे जा रही है, डेविएशन जीरो है, ठीक है। मतलब पैरेलल थी तो पैरेलल है। अब ये कहता है कि angle of refraction of second prism A2 की वैल्यू निकालो। तो सबसे पहले A2 की वैल्यू अगर मैं निकालना चाहता हूँ तो सबसे पहले मैं रे डायग्राम बनाऊंगा। तो यहाँ से एक मैं वाइट लाइट डाल देता हूँ आपकी खुशी के लिए। तो अगर मैं यहाँ से एक वाइट बीम डालता हूँ तो ऑब्वियसली ये दो पार्ट में यहाँ से एक्चुअल पाथ ऐसे है, this is the actual path, मतलब फाइनल जो बीम आएगी, ऑल बीम, ठीक ना, ऑल रेज, जो भी रेज आएगी, all rays are parallel to this line, parallel to this line. क्यों? क्योंकि डेविएशन जो है वो हुआ ही नहीं, नेट डेविएशन जीरो है। तो जो भी रेड ब्लू ग्रीन आएगी वो सब इसके पैरेलल आएगी। तो यहाँ से सबसे कम डेविएशन रेड का होता है, तो रेड ऊपर आएगी यहाँ पे, ठीक है, और उसके बाद नीचे आएगी अपनी वॉयलेट, ठीक ना। तो ये आ गई वॉयलेट, ये आ गया, ये डेविएशन एंगल है ये वाला, तो ये आ गया रेड, रेड ऊपर रहेगा, वॉयलेट नीचे रहेगा डेविएशन। अब इसके बाद तुम देखोगे यहाँ से, तो यहाँ से ये कुछ ऐसे जाएगी, समझे, ये पैरेलल और वॉयलेट और ये रेड कुछ ऐसे, ये सब आपस में रेड ऐसे जाएगी, वायलेट ऐसे जाएगी, मतलब कुल मिला के ये वाली जो ये सारे आपस में पैरेलल हैं, ठीक है ना। अलग तो हुए हैं, डिस्पर्जन हुआ है, लेकिन इन सभी का डेविएशन जो है वो ज़ीरो है, ठीक है। तो सभी का अगर डेविएशन यहाँ से ज़ीरो है तो सबसे पहले मान लो इसका डेविएशन डेल 1 है और इसका डेविएशन डेल 2 है। तो लेकिन फाइनली जो है एक ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि जो पहले वाली रे थी, समझे, अगर ये इसको इधर इधर मोड़ी है, इधर मोड़ी है क्लॉकवाइज, तो ये इसको मोड़ी है एंटी क्लॉकवाइज, तो दोनों डेविएशन नेट जो है वो ज़ीरो हो गया। एक क्लॉकवाइज घुमाई है रे को और दूसरी एंटी क्लॉकवाइज घुमाई है, तो नेट डेविएशन बच्चों ज़ीरो हो गया। बात समझ में आ रहा? तो ये थोड़ा सा मैं आपको फील देके समझाया। तो अगर आप यहाँ से देखोगे तो सबसे पहले डेविएशन होता क्या, डेविएशन किसी भी thin prism का म्यू -1 ये होता है, ये वाला, ठीक है ना। तो अगर एक का डेविएशन क्लॉकवाइज है तो यहाँ पे तो नेट डेविएशन ज़ीरो है, तो एक का डेविएशन क्लॉकवाइज है तो डेल प्लस माइनस दूसरे का -2 that is all equal to 0। तो यहाँ से del is equal to minus del 2 is equal to 0, तो डेल 1 बराबर है डेल 2। जो नेट डेविएशन है वो इक्वल एंड अपोजिट है मैग्नीट्यूड में। तो इसका मतलब ये हुआ यहाँ से mu 1 minus 1 is equal to a1 is equal to यहाँ से mu 2 minus 1 is equal to a2। तो अपने को जो चाहिए वो a2 चाहिए, तो म्यू 1 माइनस 1 यहाँ से और म्यू 2 माइनस 1 और मल्टीप्लाइड बाई a1। अब कुछ नहीं करना है, अब तो बच्चों वाली वैल्यू आ गई। म्यू 1 की वैल्यू कितनी है, 1 पॉइंट यहाँ से 42 माइनस 1 और यहाँ से 1.7 और माइनस 1 और मल्टीप्लाई कर दूँ यहाँ से a1 10 degree, तो यहाँ से तुम देखोगे ऊपर 0.42 और यहाँ से 0.7 और यहाँ से 10 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, और 10 एक और था, ठीक है, तो 10 से ऊपर मल्टीप्लाई कर दो ये पॉइंट हट जाएगा और ये पॉइंट यहाँ आ जाएगा, ये भी पॉइंट्स हट जाएगा 100 से मल्टीप्लाई, और ये आ जाएगा 6, मतलब जो a2 आ जाएगा कट के वो 6 डिग्री आ जाएगा। मतलब ये अपना ए ऑप्शन सही है। I hope कि मैं बहुत बेहतर तरीके से समझाया हूँ प्यारे बच्चों, ठीक है ना। तो अपना बहुत ख्याल रखो। Thank you.